नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको Sinarest syrup के बारे में बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये ठंडी मौसम में अक्सर बच्चे को सर्दी, जुकाम, बंद नाक, बुखार, सिर दर्द, नाक बहने, एलर्जी, गले में इरिटेशन, फ्लू, छींक आना, आंखों में पानी आना, ये सब होता है। उस कंडीशन में बच्चे को Sinarest पिलाने के लिए डॉक्टर बोलते हैं। ये सिरप को कब लेना है, कैसे लेना है, कितने दिनों तक लेना है, क्या हो सकता है इसका साइड इफेक्ट, आज मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। बस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, ये Sinarest syrup 60 ml, 75 ml और 100 ml की बोतल में आता है। अगर इसका कंटेंट की बात करें तो इसमें paracetamol 125 mg, phenylephrine 5 mg, chlorpheniramine 1 mg और सोडियम सिट्रेट 60 mg पाया जाता है। ये सिरप ओनली पेडियाट्रिक के लिए है। Sinarest syrup का यूज आमतौर पर बच्चे के लिए किया जाता है। बच्चे को बहती नाक से, खांसी से, छींक से, आंखों से पानी आना, गले में खराश होना, शरीर में दर्द और बुखार जैसे लक्षणों के उपचार के लिए इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। Sinarest syrup भोजन के साथ या भोजन के बिना अपने बच्चे को दे सकते हैं। यदि आपके बच्चे का पेट खराब हो जाता है तो उसे भोजन के बाद Sinarest syrup को दे। Sinarest syrup को हमेशा एक ही समय पर देना चाहिए, जैसे कि सुबह सात बजे आप Sinarest syrup को पिलाते हैं तो रात को ठीक सात बजे आप Sinarest syrup को पिला सकते हैं, यानी कि बारह घंटे के गैप में। यदि आपका बच्चा इस दवा का सेवन करने के थर्टी मिनट के अंदर उल्टी करता है तो आप बच्चे को वही डोज दोबारा दे सकते हैं। ये सिरप एक साल के बच्चे से लेकर पाँच से छः साल के बच्चे तक को अच्छी से काम करता है। उससे ऊपर एज के बच्चे को इतना काम नहीं करता यह सिरप। दोस्तों, अगर इसका एमआरपी की बात करें तो इसका एमआरपी है ओनली वन थर्टी थ्री रुपीज़। ये सिरप आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा, आप वहां से ले सकते हैं। अगर बात करें इसके डोसेस की तो एक साल और दो साल के बच्चे ले सकते हैं टू पॉइंट फाइव एम एल दिन में दो से तीन बार, और तीन से पाँच साल के बच्चे ले सकते हैं फोर एम एल दिन में दो से तीन बार। ये Sinarest syrup बहुत ही अच्छा काम करता है। तीन से चार दिन ये सिरप को आप बच्चे को पिलाते हैं तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। दोस्तों, अब बात करते हैं ये Sinarest syrup के साइड इफेक्ट के बारे में। दोस्तों, अगर किसी तरह इसका साइड इफेक्ट होता है तो उल्टी, मिसली, नींद आना, सुस्ती, खुजली, थकान, ये सब हो सकता है। दोस्तों, मैं आपको हर वीडियो में कहता हूं कि कोई भी मेडिसिन लेने से पहले आप अपने डॉक्टर से जरूर कंसल्ट करें, क्योंकि हमारा काम है आपको हर मेडिसिन का जानकारी देना। Thanks for watching video. अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। Thanks for watching video. आपका दिन शुभ हो।